कैसे हो बच्चों? चलिए आज हम देखते हैं आगे के प्रश्न कौन कौन से पूछते हैं बच्चे अब्दुल कलाम जी से। तो एक प्रश्न करता है, उसका नाम है रोहित चतुर्वेदी, कक्षा ग्यारहवीं से है, इस्लामिया इंटर कॉलेज इटावा से आए हैं। वो पूछते हैं, आप कहते हैं कि भारत 2020 तक विकसित राष्ट्र बन जाएगा, पर निरंतर बढ़ती जनसंख्या और बेरोजगारी इसे संभव से संभव होने देगी? देखिए अभी ये जो डॉक्टर कलाम ने अभी आगे ही कहा था ना कि 2020 तक हमारा देश है वो विकसित राष्ट्र बन जाएगा, लेकिन ये जो बेरोजगारियाँ हैं हमारे देश में और ये जो जनसंख्या बढ़ रही है इतनी तेज़ी से, तो हम क्या हमारे लिए यह संभव हो पाएगा? ऐसा एक बच्चा ही पूछ रहा है। डॉक्टर कलाम ने कहा, विकास स्वयं जनसंख्या वृद्धि को रोकने की अचूक औषधि है। इसमें जन शिक्षा, विशेषकर स्त्री शिक्षा की बात भी सम्मिलित है। इससे छोटा परिवार सुखी परिवार की मान्यता को बल मिलता है। भारत 2020 का मिशन यहाँ के युवाओं को रोजगार के प्राप्त पर्याप्त अवसर सुलभ कराएगा। ग्रामीण क्षेत्रों में बड़ी संख्या में उद्योग धंधे स्थापित किए जाएंगे, जिससे उन क्षेत्रों में रोजगार के प्रचुर अवसर पैदा होंगे। अभी कलाम जी कहते हैं कि जैसे ही विकास हमारे देश में होगा, विकसित होगा हमारा देश, तो जैसे ही स्त्री शिक्षण मिलेगा तो वो स्त्री बोलेंगी कि भाई ये जो है छोटा परिवार सुखी परिवार है, उस मान्यता को मानेंगे और जैसे ही बच्चे कम होंगे तो हमारे देश में और रोजगार भी गांव में हर जगह पर सब ये जनसंख्या जैसे ही भले बड़ी जितनी भी है तो उस जैसे ही संख्या बढ़ी है तो वहाँ पर उद्योग धंधे भी स्थापित हो जाएंगे, तो सबको रोज़गार भी मिल जाएंगे और हमारे देश में विकास है वो अच्छे से हो जाएगा। यानी कोई भी जो है गांव छोड़कर शहर की ओर नहीं भागेंगे विकास के लिए, वहीं पर सभी इतने रोज़गार सबको मिल जाएंगे। प्रश्नकर्ता अर्श मेहता है, कक्षा बारहवीं से पूछ रहा पूछ रहा है, तेजस हाई स्कूल बड़ौदा से। आपको ऐसा क्यों लगता है कि 2020 तक भारत विकसित राष्ट्र बन जाएगा? अभी देखिए वो पूछ रहे हैं कि आपको क्यों लगता है कि 2020 तक बन बन जाएगा राष्ट्र, हमारा जो भारत है वो विकसित राष्ट्र बन जाएगा। तो डॉक्टर कलाम ने कहा, भारत की जनसंख्या एक अरब से अधिक है।
इसमें चौपन करोड़, चौवन करोड़ जो है लोग वो 25 वर्ष से कम आयु के हैं। ये हमारी राष्ट्रीय शक्ति है। भारत को 2020 तक विकसित राष्ट्र में परिवर्तित परिवर्तित करने के लिए हमारे पास प्रचुर प्राकृतिक संसाधनों से के साथ ही सुनियोजित खाका भी उपलब्ध है। चौपन, चौवन करोड़ युवाओं के विचारों की एकता निश्चय ही इसे विकसित राष्ट्र में परिवर्तित करने में सफल होंगी। अभी ये जो है ये जब, ये जो मुलाकात है जब हुई थी, ये काफ़ी साल, दो तीन साल या फिर चार पाँच साल पहले की है। तो उसमें बताया है, देखिए अभी 2020 चल रहा है, लेकिन अभी भारत विकसित राष्ट्र नहीं बना है। उस दिन जब ये भारत की जनसंख्या एक अरब से अधिक अधिक थी, ये जब का ये है इंटरव्यू जब लिया गया है, जब सवाल जवाब हो रहे हैं, ये जो है घटना वो उस टाइम पे चौवन करोड़ लोग हैं वो 25 वर्ष से कम आयु के थे। देखिए इस टाइम, उस टाइम पे जो बात उन्होंने कही वो बिल्कुल सही थी, लेकिन अभी क्या है कि हमारे युवाओं के पास ये जो युवा ज़्यादा हमारे पास थे हमारे देश में अभी भी हैं, लेकिन उनके पास सोचने का पता नहीं क्या है कि वो देश को विकसित करने के बारे में सोचते ही नहीं है, पता नहीं किन किन चीज़ों के बारे में सोचते हैं। हमारे देश को आगे बढ़ाने के लिए अगर सभी जो ये चौवन करोड़ लोग हैं अभी तो बढ़ गए होंगे, तो वो जितने भी है पच्चीस वर्ष से कम आयु के, उनके हाथ में हमारे राष्ट्र की शक्ति है पूरी। आप भी हमारे राष्ट्र की शक्ति हो, तो आप अगर सब सोचोगे और इसके लिए प्रयास करोगे कि हमारा देश कैसे विकसित बढ़े बनेगा, इसके विकास के लिए अगर आप लोग सोचोगे और आगे बढ़ोगे जैसे ही आप, तो ऑटोमेटिकली हमारा जो देश है वो भी आगे ही बढ़ेगा। तो विकसित अगर आप विकसित हो जाओगे तो ऑटोमेटिक देश भी विकसित हो जाएगा। लेकिन अभी तक हम विकसित मुझे नहीं लगता कि हुए हैं अच्छे से, अभी ये कोरोना की वजह से शायद ये भी मान ले। चलिए आगे देखते हैं। प्रश्न करता है एस कार्तिक, कक्षा बारहवीं से अमर ज्योति इंग्लिश स्कूल बेंगलुरु से है वो, वो पूछ रहे हैं, कई छात्रों के बड़े बड़े लक्ष्य होते हैं पर आर्थिक तथा अन्य समस्याओं के कारण वे इन्हें प्राप्त नहीं कर पाते। वे अपना लक्ष्य आखिर कैसे प्राप्त करें? वो भी पूछ रहे हैं कि देखिए कई छात्र जो हैं, जो स्टूडेंट है वो बड़े बड़े उनके लक्ष्य होते हैं, लेकिन उनके पास पैसों की तंगी होती है या फिर अन्य और कोई समस्याओं के कारण वे अपने लक्ष्य तक नहीं पहुंच पाते, तो वो अपने लक्ष्य तक कैसे पहुंचेंगे?
तो देखिए उसके बारे में डॉक्टर कलाम कहते हैं, स्कूल में पढ़ाई में अच्छा प्रदर्शन करने पर छात्रवृत्ति प्राप्त हो, होगी। साथ ही उच्च शिक्षा के लिए बैंकों से ऋण लेने हेतु पात्रता भी बनेगी। जीवन में ऊंचा लक्ष्य निर्धारित करने पर बाधाएं तो आती ही हैं, हमें कठोर परिश्रम और उत्कृष्ट कार्यों से इन्हें पराजित करना होगा। विघ्न बाधाओं से व्यक्ति को पराजित नहीं होना चाहिए। देखिए अभी वो कलाम जी ने कहा कि देखिए आप अच्छा प्रदर्शन करेंगे स्कूल में तो आपको शिष्यवृत्ति, जो छात्रवृत्ति कहते हैं ना, वो स्कॉलरशिप वो मिलेगी। और जैसे आपको ज़्यादा ऊंची पढ़ाई के लिए, जैसे उच्च शिक्षा के लिए हाई लेवल की जब का आपको लेनी है, उसके हाई लेवल का एजुकेशन लेना है तो आपको बैंकों से लोन भी मिलेगा, ठीक है। इसके लिए आप, आप अच्छा प्रदर्शन करेंगे तो आपको लोन भी मिल, मिलेगी बैंक में से। तो आपके जीवन में आप ऊंचा लक्ष्य जितना भी आपका है वो आप जब भी आप वो अपने लक्ष्य को पाने के लिए जाओगे ना तो आपको बाधाएं तो आएंगी ही, कलाम जी कहते हैं, लेकिन आपको अपनी बाधाओं को को देखकर हार कर नहीं बैठ जाना है। उनको क्या करना है, बाधाएं जो विघ्न जो भी आते हैं तो उनसे आपको कठोर परिश्रम मेहनत करनी है और उन बाधाओं को हराना है। उन अपने अपने अच्छे कार्यों से, अपने मेहनत से उसे ये जो जो भी बाधाएं और आपके बीच में जो भी विघ्न और बाधाएं जो भी आती हैं तो आपको उनको हराना है, हमको खुद को हारना नहीं है। यानी हमें अपनी मेहनत से अपने जो भी हमारे जीवन में हमारे लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए जो भी हमको विघ्न आएगा उसको हम ऐसे दूर करना, मुश्किलें हैं उनको मेहनत से दूर करेंगे। प्रश्न करता है मिथुन के द्वितीय वर्ष बी लेवल के हैं, वो ये ए आई सी टी अमृतापुरी से हैं। तो वो पूछ रहे हैं भारत को विकसित राष्ट्र बनाने में राजनीतिज्ञ की क्या भूमिका होनी चाहिए। अभी देखिए वो पूछते हैं कि राजनीतिज्ञ यानी जो भी ये पॉलिटिशियन है, पॉलिटिक्स है, वो क्या करेगी हमारे देश को जो विकसित करना है तो हमारे जो राजनीति के जो पॉलिटिशियंस है वो उनको क्या करना चाहिए, उनकी क्या भूमिका होगी, यानी कि वो क्या करेंगे। तो डॉक्टर कलाम ने कहा जिम्मेदार राजनीतिज्ञ दूरदर्शितापूर्ण नीतियां बनाता है। महात्मा गांधी ने निष्ठा के राजनीतिक सिद्धांत को सत्य, अहिंसा तथा निस्वार्थ भावना में ढालते हुए ब्रिटिश शासकों के विरुद्ध अपनी लड़ाई छेड़ी थी। वर्तमान राजनीतिज्ञों को अपने कठिन परिश्रम, उत्कृष्टता और पारदर्शी कार्यों से मार्गदर्शन देना होगा। साथ ही गरीबी रेखा से नीचे रह रहे लगभग 26 करोड़ भारतीयों के उत्थान के लिए भी कार्य करना होगा।
देखिए, उन्होंने बताया कि जो भी जिम्मेदार राजनीतिज्ञ यानी जो पॉलिटिशियन है, जो जिम्मेदार है, तो वो क्या करेगा, दूरदर्शितापूर्ण अपनी नीतियाँ बनाएगा ताकि आगे जाके देश को फायदा हो। महात्मा गांधी जी ने कैसे अपनी निष्ठा से राजनीतिक सिद्धांत, सत्य, अहिंसा और निस्वार्थ भावना में ढालते हुए ब्रिटिश शासकों से अपनी लड़ाई छेड़ी और कैसे हम हमको आज़ादी दिलवाई थी। वैसे ही अभी जो वर्तमान जो पॉलिटिशियंस है वो क्या करेंगे, अपनी मेहनत से वे जो भी काम कार्य करेंगे उसमें पारदर्शी कार्य, यानी वो कोई भी ये जो भ्रष्टाचार या फिर और कोई किसी को आड़े न आने देते हुए हमारे देश को आगे बढ़ाने के लिए देखिए वो मार्गदर्शन देंगे सही से। और साथ ही जो 26 करोड़ भारतीय लोग जो गरीबी के नीचे रेखा के नीचे जो जी रहे हैं उनको भी ऊपर उठाने के लिए वो प्रयास उनको करना होगा और कार्य भी करने होंगे, ऐसे उन्होंने कलाम जी ने बताया। फिर प्रश्नकर्ता सी नंदिता सूबी तृतीय वर्ष एमजीआर इंस्टीट्यूट चेन्नई से हैं, वो पूछती हैं, रक्षा की दृष्टि से विजन 2020 का लक्ष्य पाने पाने में महिलाओं की क्या भूमिका हो सकती है? भी देखिए, रक्षा की दृष्टि से यानी जो ये आ, आ, हमारे महिलाओं के लिए जो है उनके लिए जो ये राष्ट्र, उनकी रक्षा के लिए हमारे देश में वो क्या करेंगे महिलाएँ हमारे देश की रक्षा के लिए, तो महिलाओं को क्या करना है अपने 2020 का लक्ष्य यानी 2020 को विकसित देश बनने के लिए महिलाओं की क्या भूमिका होनी चाहिए। तो डॉक्टर डॉक्टर कलाम कहते हैं विजन 2020 में रक्षा अनुप्रयोग के क्षेत्र की महत्वपूर्ण प्रौद्योगिकियों के विकास पर विचार किया गया है। राष्ट्रीय सुरक्षा की बात भी विजन 2020 का एक अभिन्न अंग है। सशस्त्र सेनाओं में नियुक्ति के लिए पुरुष और महिलाओं के आधार पर कोई भेदभाव नहीं किया जाता। तीनों सेनाओं में पर्याप्त महिला अधिकारी नियुक्त हैं। राष्ट्रीय रक्षा क्षमताओं में वृद्धि के लिए महिलाएँ उच्च स्तरीय सामरिक सेना बहुगुणों उपकरणों के पर कार्य करके भी अपना सहयोग दे सकती हैं। देखिए, रक्षा की दृष्टि जैसे ये जो डिफेंस है, इसमें जो नौसेना है, थल सेना है, वायु सेना है, इन सब में स्त्रियाँ हैं वो उनका भी महिला अधिकारियाँ हैं वो काफ़ी नियुक्त की गई हैं, यानी वहाँ पर सर्विस कर रही है। तो वो भी देखिए अपना ये सशस्त्र सेना है चाहे कोई भी है, उस सब में महिलाओं के साथ पुरुषों के साथ साथ महिलाएँ भी हैं और उनके लिए कोई भेदभाव नहीं किया जा रहा है। पहले नहीं लेते थे इन तीनों में, लेकिन अभी महिलाएँ वहाँ पर भी हैं।
और इस जितने भी हमारे यहाँ उपकरण यानी जो भी ये है लड़ाई के लिए, चाहे कोई भी है, फिर ये हम कहें कि स्पेस के लिए जैसे, तो उसमें सब जगह वैज्ञानिकों में जो वहाँ पर भी कई सारी महिलाएँ, तो महिलाएँ हैं वो हमारे देश की रक्षा के क्षेत्र में भी सारे काम कर रही हैं, वहाँ पर उनकी भी बहुत महत्वपूर्ण भूमिका है। प्रश्नकर्ता जोधपुर दौरे पर डॉक्टर कलाम से एक बच्चे द्वारा पूछा गया प्रश्न। भी जोधपुर दौरे पर एक बच्चा है, वो पूछ रहा है, एक उसने प्रश्न पूछा, क्या हम अति विशिष्ट व्यक्तियों के दौरे पर हो रहे अनावश्यक खर्चे कम नहीं कर सकते? अभी देखिए, अभी वो कह रहे हैं कि जैसे एक बच्चा है, वो कहते हैं कि क्या हम ये अति विशिष्ट व्यक्ति, जो भी खास व्यक्ति वी I Ps जो आते हैं, कहीं पर भी जाते हैं वो, तो वहाँ पर उनके साथ में जब वो आते हैं तो अनावश्यक खर्च, जिसकी ज़रूरत नहीं, ऐसे फालतू खर्च होते हैं, तो उस उसको हम कम नहीं कर सकते? एक बच्चा कलाम जी से पूछ रहा है। तो डॉक्टर कलाम ने कहा, तुमने इस मंच पर एक बड़ी सी कुर्सी देखी होगी, वो कुर्सी अब यहाँ पर नहीं है। ठीक ऐसे ही अनुत्पादक चीज़ों पर हो रहे अनावश्यक खर्च भविष्य में नहीं होंगे। देखिए, अभी उन्होंने कहा कि जो एक कुर्सी जो तुमको इस मंच पर देख दिख रही है ना, बड़ी सी एक जो कुर्सी कुर्सी जो तुमने देखी है, लेकिन जब वह कुर्सी अब यहाँ पर नहीं रही, नहीं है, यानी जो कुर्सी तुमने देखी थी वो है ही नहीं। तो ऐसे अनु जो जो भी ये चीज़ है वो भी जब हो रहेगी ही नहीं तो फिर ये ऐसी जो अनावश्यक जो भी खर्च है वो भविष्य में नहीं होंगे। यानी ये जो कुर्सी की लड़ाई अभी हो रही है ना, ऐसे उन्होंने इशारा किया है कि लेकिन जब वो कुर्सी नहीं रहेगी, ऐसे पद ही नहीं रहेंगे बड़े बड़े, जब एक समान हो जाएंगे सब कुछ। अभी इस हिसाब से उन्होंने बताया कि भाई ऐसे जब एक खास कोई रहेंगे ही नहीं विशिष्ट व्यक्तियों के लिए, वो ज़्यादा कुछ कुर्सी वुर्सी के लिए, तो ये सब कुछ जब बड़ी पोस्ट नहीं रहेगी ऐसी, तो वो ऐसे अनावश्यक खर्च भी भविष्य में नहीं होंगे।